If the perimeter of a circle is equal to the of a square, then ratio of their areas. जो भी हमें गिवन दिया है हम उसे नोट डाउन करेंगे पहले। पेरीमीटर ऑफ सर्कल इक्वल है किसके, स्क्वायर के पेरीमीटर विच इज़ फोर ए। तो पेरीमीटर ऑफ सर्कल कितना होता है हमारे पास, टू पाई आर, ये हमारा सरकमफ्रेंस भी होता है, ठीक है, और ये फोर ए, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं इसमें, फोर ए है ये, ये आर है, तो आर एग्जिटिव रहने देते हैं, फोर ए नीचे ये कैंसिल आउट हो जाएगा टू पाई, ये टू पे कैंसिल, नीचे अब क्या बचा टू ए,
कपड़े तो है नहीं मेरे।
ये पाई है, ये आर, ठीक है।
पापा की पैंट पहना रहा हूँ।
अब ये क्या हो जाएगा देखिए, टू अपन पाई एग्जिटिव रहने देते हैं, इस ए को ले आते हैं यहाँ पर टू पाई।
अब नहीं है कोई सा भी कपड़ा।
ये हमें दे आ, बोला हुआ इन्होंने ratio of their area circle और is equal to that of square, इसका तो हमने यूज़ कर लिया। अब रेशियोज निकालनी है इनके एरियाज की, तो हम क्या कर लेंगे, area of circle area of square, इसी की रेशियो बोली है, तो बस एरिया ऑफ सर्कल हमारे पास होता है pi r square, area of square होता है हमारे पास फोर, सॉरी ए स्क्वायर, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा देखिए, पाई आर स्क्वायर है, ठीक है, और ये कितने हमारा ए स्क्वायर, तो पाई को अलग कर देते हैं। हमने क्या देखा, इन दोनों की स्क्वायरिंग है, तो आर स्क्वायर ए स्क्वायर, क्यों ना इसका होल स्क्वायर हो जाएगा। और हमारे पास इसका हमने ये निकाला हुआ है, हमें हमने क्या निकाला था इसका, आर ए, आर ए किसके बराबर है, टू अपॉन में पाई, ठीक है ना। तो हम डाल देंगे ये वाली वैल्यू, कितना हो जाएगा टू अपॉन में पाई होल स्क्वायर, तो पाई का पाई एग्जिटिव, टू का स्क्वायर फोर, पाई का स्क्वायर कितना हो जाएगा स्क्वायर, इससे ये कैंसिल, ये कितना हो जाएगा हमारा फोर अपॉन में बाईस बटा सात। जब ये बाईस बटा सात आगे ऊपर चला जाएगा है ना, तो फोर इंटू में सेवन अपॉन में twenty eight, sorry twenty two, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी एट अपॉन में ट्वेंटी टू। किसी के आ, ये टू के टेबल से कैंसिल हो जाएगा, ये वन पर ये फोर पे, तो फोर्टीन इस टू इलेवन की रेशियो हमारा आंसर है। फोर्टीन इस टू इलेवन क्या हमें ऑप्शन में दिया है? Yes, fourteen is to eleven.